पुर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ मंगलवार को जिन्वारा पहुचे, एयर स्ट्रिप पर उन्होंने भाजपा पर निशाना साथते हुए कहा कि आयोध्या में राममंदिर सुप्रीम कोट के आदेश के बाद बन रहा है। भाजपा के पास राममंदिर का कोई पट्टा नहीं है, उन्होंने कहा कि मंदिर देश का है, किसी पार्टी का नहीं। अयोध्या जाने के सवाल पर बोले कि बाइस जन्वरी के बाद जाऊँगा। देखिए, सवाल क्या है, राममंदिर सबका है, तो सवाल खड़े करने करा, और कोई इसमें कहें कि श्रेयर लेना चाहें, राममंदिर सुप्रीम कोट की जज्मेंट की बाद इसकी शुरू बात हुई, बाजपा की सरकार्ती, तो उनकी जिम्मेदारी थी बनाना, राममंद मंदिर का पट्टा तो बाजपा के पास नहीं है, जो पूरे देश का है, सबका अधिकार है राममंदिर पर,